नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप Live Cities देख रहे हैं। आज Bihar Ki Baat में चर्चा राजद के सदस्यता अभियान की। हर तरफ यह कयास लगाए जा रहे थे कि Tejashwi Yadav पहुंचेंगे, मगर ना तेजस्वी पहुंचे ना तेज। Tejashwi Yadav के सदस्यता अभियान में शामिल होने की बात के वजह से राजद कार्यालय पर जो कुछ कार्यकर्ता दिखे वो आए थे। उनसे जब हमारे सहयोगियों ने बात की तो उनके अंदर उदासीनता थी, क्योंकि वो ये सोच कर आए थे कि Tejashwi Yadav को एक बार देखने का तो मौका मिल ही जाएगा। इसी के साथ साथ सदस्यता अभियान भी चला, लेकिन इस सदस्यता अभियान से निकले आंकड़ों का अगर जिक्र करें तो ये बहुत चिंताजनक है राजद के लिए सबसे ज़्यादा, क्योंकि ये लगभग सौ के ही आसपास रहे। हमारे रिपोर्ट्स में आपने देखा, जब हमारे सहयोगी तनवीर आलोक राजद कार्यालय से लगातार रिपोर्ट कर रहे थे कि सदस्यता अभियान में कुर्सियां खाली रह गई। आज क्रांति दिवस के अवसर पर इसका आयोजन किया गया था और कहा गया था कि कार्यकर्ताओं के साथ साथ चंदा भी इकट्ठा करने में राजद जुटेगी, यानी कि जन और धन में जुटाने में लगेंगे राजद के नेता। मगर यह बहुत कामयाब इसलिए नहीं हुआ क्योंकि महज सौ लोगों ने ही राजद की कार्यकर्ता, मतलब राजद की सदस्यता ली, राजद के कार्यकर्ता बने। मौके पर प्रदेश अध्यक्ष रामचंद्र पूर्वे मौजूद थे, शिवचंद्र राम थे और कोई बड़े नेता नहीं थे, लेकिन एक के बाद एक कार्यकर्ताओं का हौसला अभिनंदन किया जा रहा था। जो लोग वहां पहुंचे थे उनका भी और जो नए लोग शामिल होने आए थे उनका भी। लेकिन कार्यकर्ताओं में भी इस बात को लेकर के उदासीनता, नकारात्मकता रही। जब किसी को Tejashwi Yadav की एक झलक नहीं मिली, कार्यकर्ता लौटने लगे। इस बीच सबसे बड़ा सवाल राजद के लिए यह खड़ा हो रहा है कि आखिर डूबती हुई साख को कौन बचाएगा, क्योंकि Tejashwi Yadav तो इसे बचाने आ नहीं रहे। कार्यकर्ता और नेताओं को भी इस बात का संज्ञान था कि Tejashwi Yadav आएंगे, क्योंकि राजद का एक बड़ा कार्यक्रम शुरू होने जा रहा था, तैयारियां भी उस तर्ज पर की गई थी। मगर कहाँ है तेजस्वी, यह सवाल आज तो राजद कार्यकर्ता ही पूछ रहे थे। कोई आपस में बात कर रहा था, कोई मीडिया वालों से पूछ रहा था, लेकिन सही माने तो मीडिया वालों को क्या, राजद के वरिष्ठ नेताओं को भी इसका जवाब नहीं पता है। अगर किसी को पता भी है तो वो कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि नौकरी खतरे में पड़ सकती है। Tejashwi Yadav राजद की के सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav की गैर मौजूदगी में राजद की कमान संभाले हैं। हमने उन्हें लोकसभा चुनावों में दो सौ चौबीस रैलियां करते हुए भी देखा। उस वक्त जिस जोश और खरोश के साथ Tejashwi Yadav लगे थे, उससे लग रहा था कि महागठबंधन मजबूत होगा। हालांकि प्रदर्शन चुनावों में ऐसा रहा कि राजद का सुपड़ा साफ हो गया, महागठबंधन बिहार में महज एक सीट पर सिमट गई।
जिसके बाद से ही तेजस्वी का जो अज्ञातवास शुरू हुआ है वो बीच-बीच में टूटता है, मगर अभी तक चल ही रहा है। कभी रांची के रिम्स में दिखते हैं Lalu Prasad यादव से मिलने, कभी एक झलक विधानसभा में भी दिखा जाते हैं जहां के नेता प्रतिपक्ष होने की जिम्मेदारी उन्हें दी गई है। कभी राजद के किसी नेता के बयानों में तो कभी Twitter पर। अब तेजस्वी यही मिल रहे हैं। हर बात पर ट्वीट करने वाले तेजस्वी चमकी बुखार के दौरान भी नदारद रहे, हीट स्ट्रोक पे भी नदारद रहे। जब वापस लौटे तो एक ट्वीट से अपने अज्ञातवास की जानकारी दी जिसमें किसी लिगामेंट फ्रैक्चर का जिक्र किया था उन्होंने। लोगों ने उन्हें ट्रोल भी किया कि जब आपको Twitter पर ही जवाब देना था तो वो तो आप पहले भी दे सकते थे, ऐसा कौन सा आपसे मोबाइल फोन छीन लिया गया था। फिर जब विधानसभा में उपस्थिति ना के बराबर रही तो विरोधियों ने भी जमकर घेरा। सुशील मोदी बोले कि यह बिहार के संसदीय इतिहास का पहला वाकया। नीरज कुमार इसे देश के संसदीय इतिहास का पहला मामला बता रहे थे। लेकिन आज राजद के सदस्यता अभियान की जो नज़ारे रहे वो बहुत अद्भुत रहे, वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण रहे राजद के लिए। हमारे सहयोगी भी जो वहाँ तैनात थे उन्हें भी उम्मीद था कि यह सदस्यता अभियान जो आज शुरू होगा वो राजद की डूबती हुई नैया को के लिए पतवार का काम करेगा, यानी कि उससे उठाने के लिए यह कार्यकर्ता मिलेंगे, जुटेंगे और दमखम के साथ लगेंगे। लेकिन बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष और Lalu Prasad यादव की गैर मौजूदगी में राजद की कमान संभाल रहे Tejashwi ही यादव, Tejashwi Yadav ही नदारद दिखे, जिसके बाद सदस्यता अभियान भी जैसे तैसे चलाया गया। नेताओं ने मंच से भाषण दिया, मगर कुर्सियां खाली रह गईं। खाली कुर्सियों के साथ एक के बाद एक उठ के जाते हुए लोग इस बात का गवाह थे कि राजद से मोहभंग हो रहा है। लेकिन मोहभंग शब्द आज किसी और के साथ भी लिया जा रहा था। किसी ने यह कहा कि लगता है कि Tejashwi Yadav का राजद से ही मोहभंग हो गया है, क्योंकि जब Tejashwi Yadav को कमान सौंपी गई राजद को संभालने की, तो ज़रूरत था कि राजद के कार्यक्रमों में वो सक्रिय रूप से भूमिका निभाएं, हिस्सा लें, मगर ऐसा होता नहीं दिखा, ऐसा हुआ नहीं। और Tejashwi Yadav के ना आने से कार्यकर्ताओं में उत्साह जो थी वो बेहद ही कम दिखी। बातें Tejashwi Yadav के मोहभंग होने की हुई तो लोगों ने यह भी पूछा कि आखिर मामला क्या है, तो हर किसी के पास अलग-अलग दलीलें थी। राजद कार्यालय पर कोई लालू के अंधभक्त थे, कुछ Tejashwi Yadav के भक्त थे, मगर इन तमाम चीज़ों के बीच लोगों ने इस बात का जिक्र जरूर किया कि जो स्नेह Lalu Prasad यादव के लिए था वो Tejashwi Yadav के लिए नहीं है, और जिसको है वो भी खत्म होता जा रहा है। आने वाला साल विधानसभा चुनाव का है बिहार के लिए, और महागठबंधन Tejashwi Yadav को अपने चेहरे के रूप में फॉरकास्ट करता है। मगर जब एक और महागठबंधन ने अपना नेता तेजस्वी को मान लिया है, वो वैसे ही विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष हैं, तो इस तरह का रवैया जाहिर तौर पर संकट खड़े कर रहा है 2020 के नतीजों में, क्योंकि जनता सब जानती है कि आप साल भर नदारद रहेंगे, जब हताश परेशान जनता की आवाज़ को उठाने का वक्त रहेगा तो आप गायब रहेंगे, और जब चुनावों में वोट मांगने का वक्त आएगा तो आप Lalu Yadav के नाम पर या सांप्रदायिकताओं, सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ एकजुट होने के नाम पर वोट मांग लेंगे और वोट मिल जाए, ऐसा है नहीं, क्योंकि जनता भी देख रही है कि हमारी मांग भी कोई सुनने वाला नहीं है, या तो सरकार की शिकायत करो और शिकायत करने के लिए भी सरकार ही है, कोई विपक्ष नज़र नहीं आता। महागठबंधन के बड़े नेता भी आजकल कहाँ हैं किसी को नहीं पता, क्षेत्र से खबरें नहीं आती हैं। हमारे सहयोगी हर जिले में तैनात हैं जो नज़र बनाए रखते हैं कि कब किसी नेता के आने की खबर हो जाए, महागठबंधन का कोई नेता कोई कार्यक्रम कर ले, कोई सम्मेलन कर ले, कोई कार्यकर्ता जागरूकता अभियान ही चला ले, मगर ऐसा होता नहीं है। बिहार की जनता एक तरफ तो चौदह साल से चल रहे इस एनडीए सरकार से नकारात्मक हो चुकी है, क्योंकि इतने साल बीत जाने के बाद भी शुरुआती एक सुशासन बाबू की छवि होने के बाद भी आज के हालात ऐसे हैं कि पब्लिक परेशान है। हर आपदा बिहार को इतना चोट पहुंचा जाती है जैसे कि बिहार में कोई तैयारी ही ना हो। और ऐसा नहीं है कि ये जो आपदाएं हैं वो पहली बार है, बाढ़ हर बार आती है, चमकी बुखार हर बार आता है, कभी ज़्यादा तो कभी कम बच्चों की ज़िंदगियों को लील जाता है। गर्मी का सितम भी गया औरंगाबाद जहानाबाद के क्षेत्र में कुछ ऐसा ही ढाता है, लेकिन जिला प्रशासन और सरकार हर बार बहुत बैकफुट पर आप कह सकते हैं कि दिखती है, कुछ करती नजर नहीं आती। इस बीच जो नाराज जनता है, जो परेशान जनता है, वो आखिर जाए तो जाए कहाँ, क्योंकि हालात ऐसे हैं, एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई। आप इस बात को सही मान सकते हैं, क्योंकि विपक्ष जिसके ऊपर जिम्मेदारी है सरकार से नाराज जनता के आवाज़ को उठाने की, सरकार को आईना दिखाने की, वो कहाँ है ये किसी को नहीं पता। Tejashwi Yadav जो वेतन तो उठाते हैं विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष होने का, सुविधाएं तो उसी पद की उठाते हैं, मगर उस पद की गरिमा को नहीं संभाल पाते, उस पद के फर्ज को नहीं निभा पाते। और फर्ज छोड़िए, जो सौभाग्य मिला राजद का नेतृत्व करने का, उसे भी ठीक से संभालते हुए नजर नहीं आ रहे। पार्टियां डूब रही हैं महागठबंधन की, भाजपा जदयू खुद को मजबूत बनाने में लगा है। और अब आने वाले वक्त में देखना होगा कि बिहार में विपक्ष की जगह कितनी बच जाती है, क्योंकि अभी तक तो जो रवैया है वो सकारात्मक नहीं लगता। बहरहाल हर वक्त, हर पल, हर पल के अपडेट्स, इन सब पर live cities की नज़र है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। आज Bihar Ki Baat में बस इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।